हम इस बात से अंजयान अपने घरों में आराम से रहते हैं, खाते हैं और रोज मरा की जिंदगी में जो काम होता है उसे करते हैं पर यहां आंतरिक्ष में यह एस्टोराइड अंधेरे को चीरते हुए हवाज की रफतार से 50 गुना तेज हमारी और्ट की तरफ बढ़ रही है यह एस्टोराइड हमारी और्ट पर पहले भी हमला कर चुके हैं हमारे साइंटिस्टों के मुताबिक आसे साड़े 600 करोड साल पहले एक 10 किलोमेटर की आस्टोराइड ने डाइनसोरों का सफाया कर दिया पिछले कई सालों से हो रहे डिसर्ट से यह पता चला है कि हमारी और्ट से एस्टोराइड पिछले 1500 सालों में कई बार ठकरा चुकी है लेकिन यह एस्टोराइड जाता बड़े नहीं से इसलिए हमें कुछ फर्क नहीं पड़ा और इनके ठकरानी की जगह अंटार्टिका और ओशिंस में थी पर हमारी और्ट की तेजी से बड़ती आबादी से इस बात के चौंसेस बड़ जाते हैं कि यह एस्टोराइड रिहाईसी इलाके पर भी फट सकती है जो बहुत जानलेवा साबित होगा 15 फरवडी संग 2013 मैज 18 मीटर चौड़ी एक एस्टोराइड चेलिया बिंस क्रूज शहर के उपर हवा में फट गई जिसकी बज़े से हजारों लोग खायल हो गए आस्मान से निचाती हुई शमकदार चीज़ को देखने सब ही बहार आए और कुछ ही पल बात जब या ऐस्टोराइड वटी तो उससे निकलने वाली शौक वेल्स ने खरों की खिड़किया तोड़ गी और हजारों की चादाद में लोग खायल हो गए लेकिन चेलिया बिंस क्रूज शहर की ऐस्टोराइड तो सरफ 18 मीटर चौड़ी थी जो हमारे सौरमंडल में ही फट गई पर अर्थ के बाहर स्पेस में फुटबॉल के मैदान जितनी बड़ी बड़ी ऐस्टोराइड है और अगर ये ऐस्टोराइड हमारी अर्थ से ठकराई तो समझो सब कुछ ख़त हमारे साइंटिस्ट और अस्टोराणोमस इस चीज़ पर रिसर्च कर रहे हैं कि हमारी अर्थ की तरफ एक फुटबॉल के मैदान जितनी बड़ी ऐस्टोराइड आती है तो उसे रास्ते से कैसे हटाना है कुछ लोगों ने नुकलिय मिसाइल का आईडिया दिया अगर हमें कोई अस्टोराइड हमारी अर्थ की तरफ बढ़ता नजर आता है तो हम उसे एक नुकलिय मिसाइल के जरीय उड़ा देंगे आप में से कई लोग शायद यहीं सोच रहे होंगे कि ये आईडिया बेस्ट आईडिया है पर अगर एक फुटबॉल के मैदान जिती बड़ी अस्टोराइड को कोई नुकलिय मिसाइल हिट करती है तो उसके हजारों टुकड़े हो जाएंगे और वो टुकड़े अर्थ के अटमोस्पेर में घुशकर पत्तरों की बारिश कर देंगे जिसका नतीजा बहुत बुरा होगा ये आईडिया पेंडी में है अगर इन एस्टोराइड से बचाओ का रास्ता धूड़ना है तो सबसे पहले हमारे साइंचिस्टों को ये पता लगाना होगा कि इन शट्टानों का आकार क्या है और ये और्थ का कितना नुकसान कर सकती है आकार बहुत माईने रखता है पर अगली अहम चीज है वो एंगल जिससे ये शट्टाने हमारी और्थ के अट्मासफेर में दाकिल होगी जब कोई एस्टोराइड हमारे वाई वंडल में दाकिल होती है तो वो चलने लगती है और छूटी अश्टोराइड ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाती वो हवा में ही फट जाती है पर अगर एक छूटी अश्टोराइड ही खड़े अंगल से हमारे वाई वंडल में दाकिल होती है तो वो जादा नीचे जाकर फटेगी और जादा नुपसान करेगी किसी भी अश्टोराइड की स्पीद 16 किलमेटर फ़स सेकेंड हो सकती है जो बहुत जादा है किसी भी अश्टोराइड का रास्ता बतलना लगभग आसान है मुश्किल काम तो उसे ठूड़ना है ये है अश्टोराइड बेल्ट और फट के आस बास पाए जाने वाली कुछ 11,000 अश्टोराइड के बारे में हम जानते है पर लाको अभी एक्स्प्लोर होनी बाकी है जिनने ठूड़ना बहुत मुश्किल काम है क्योंकि वो डार्क गैरे रंकी होती है और जमीन पर मौझूड टेलिस्कॉप सूरज की चमकदार रोश्णी में इन चटानों को देख नहीं पाते इसके लिए हमें और्थ के बाहर कोई बड़ा टेलिस्कॉप जाहिए वो भी इंफ्रारेड टेलिस्कॉप हमारा एस्टरोनमस का इरादा है कि एक बड़े इंफ्रारेड टेलिस्कॉप को सन के आर्बिट में भेजा जाए और उसे अर्थ की तरफ घुमा कर आश्टरोईट का पता लगाए जाए इस पेस में कोई भी चटान सूरच की गर्म रोशनी को अपने अंदर सोकती है जिससे इन चटानों में इंफ्रारेड टेलिस्कॉप हाई इंफ्रारेड टेजक्टर से लैस होंगे जो इस चमक को देवकर इन चटानों का पता लगाएंगे लेकिन प्राब्लम अभी भी खत्म नहीं हुई इस प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए 50 करोड डॉलर का खर्च आएगा और उमीद करते हैं कि 2024 से कि ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा पर अभी का क्या? अगर हमें पता चलता है कि हमारी और्थ की तरफ एक फुटबॉल के मैदान जितनी बड़ी ऐस्टरोइट बढ़ी चली आ रही है अगर हम उसकी तरफ आज एक नुकलियो मिसाल छोड़ते हैं तो वो मिसाल 50 दिन में उस ऐस्टरोइट को हिट करेगी पर इसका क्या फाइदा? एस्टरोइट हमारी और्थ के बहुत नज़ीक आ चुका होगा और इसके टुकड़े हमारे अट्मॉस्पेर में घुसकर आतंक मचा देंगे फिर हमारे साइंटिस्टों ने निकाला एक नया तरीका हमारे अश्टरोइट को स्पेस में भाब बनाने का प्लान बना रहे हैं यह है एक लेजर किसी भी रोशनी को रॉकेट से कंपेर किया जाए तो जाहिर सी बात है रोशनी तेज है जिस अश्टरोइट तक एक नुकलिया मिसाल को पहुचने में 50 दिन लगेंगे वहाँ पर इस लेजर को पहुचने में 4 मिंट लगेंगे मतलब एक अश्टरोइट को रास्ते से हटाने के लिए हमें दुगना टाइम मिलेगा पर यह लेजर उस अश्टरोइट को भाप में नहीं बदलेगी बलकि लेजर एस्टरोइट के बस थोड़े से हिस्से को जबर्दस हीट करेगी जिसकी वज़े से यह हिस्सा एक इंजन की तरह पूरे एस्टरोइट को हमारी अर्थ से दूर धकेल देगा लेकिन इस लेजर को चलाने के लिए बहुत बड़े पाव सोसकी जरूरत पड़ेगी जो आस तक कभी लगाये नहीं गए जो बहुत बड़ा होगा बहुत बड़ा तो दोस्तों आपके दिमाग में इस एस्टोराइट को इस देज में खत्म करने के लिए कोई आइडिया है तो मुझे नीचे कमेट में जरूर बताओ और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो शेयर कर दो और इस चैनल को सबस्क्राइब कर ले यार